पावर स्टार पवन सिंह की पांच खींची हुई लकीरों को कभी क्रॉस नहीं कर सकते खेसारी लाल यादव। जी हाँ, आप भी जानना चाहते होंगे और हम भी बताने को बेकरार हैं कि पावर स्टार की पांच वो कौन सी खींची लकीर है जिसे खेसारी लाल यादव क्रॉस तो करना चाहते हैं, बहुत दिल से क्रॉस करना चाहते हैं, लेकिन क्रॉस नहीं कर पाते। तो, तो चलिए बताते हैं हम क्या है वो पांच खींची हुई लकीर। तो पांचवी खींची हुई लकीर है पावर स्टार पवन सिंह की पॉपुलैरिटी। जी हाँ, आज आप देख रहे होंगे भले ही खेसारी लाल यादव और उनकी टीम ये दावा करती हो कि पावर स्टार पवन सिंह की पॉपुलैरिटी के टक्कर के एक्टर हैं खेसारी लाल यादव, लेकिन खेसारी लाल यादव और उनकी टीम ये जानती है कि जब तक power star Pawan Singh Bhojpuri industry में है तब तक नंबर वन खेसारी को बनना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। भले ही उनके कितने भी गाने एक दिन में ट्रेंडिंग में रहे या फिर कितनी भी फिल्में आ जाएं या फिर वो खुद कितने गाने लेकर आ जाएं, ये सभी जानते हैं कि जब तक पवन सिंह हैं खेसारी के आगे खड़े खेसारी number one actor Bhojpuri industry के नहीं बन सकते। अब चौथे नंबर की बारी, तो चौथी लकीर ये है कि खेसारी लाल यादव चाहे मन जितना अपने हिंदी सॉन्ग लेकर आए, लेकिन जब पवन सिंह कोई हिंदी सॉन्ग लेकर आते हैं तो उसके सामने खेसारी के सॉन्ग फीके पड़ जाते हैं। जी हाँ, ये आप सभी मानते होंगे और मानना भी चाहिए जनाब, क्योंकि जो गाने पवन सिंह गा सकते हैं वो खेसारी लाल यादव गा ही नहीं सकते। तो चौथी खींची हुई पावर स्टार की ये लकीर कि पावर स्टार ने जितने भी हिंदी गाने गाए हैं वो खेसारी लाल यादव के सभी हिंदी सॉन्ग से कई गुना ज्यादा बेहतर है। अब पावर स्टार पवन सिंह की तीसरी खींची हुई लकीर की बात, भले ही खेसारी लाल यादव की कई फिल्में आती हैं, लेकिन पावर स्टार पवन सिंह की फिल्मों के आगे खेसारी की फिल्में हमेशा फीकी पड़ जाती हैं। उसका कारण ये है कि power star Pawan Singh action hero हैं और खेसारी चाहे मन जितना एक्शन कर ले वो पवन से बेटर एक्शन नहीं कर सकते। इसलिए अगर फिल्मों को भी उठाकर आप देखेंगे, पावर स्टार पवन सिंह की फिल्में और खेसारी की फिल्मों की तुलना करेंगे तो हमेशा पावर स्टार पवन सिंह की फिल्में 20 ही साबित होंगी। अब दूसरी लकीर, भले खेसारी लाल यादव कितने भी सुपरहिट सॉन्ग दे दें, भले ही खेसारी लाल यादव पूरे साल हिट पे हिट गाने देते रहे, लेकिन कितना भी करेंगे लॉलीपॉप लागेलू गाने के आगे उनका हर गाना घुटने टेक ही देगा। जी हाँ, ये एक इंटरनेशनल सॉन्ग है और खेसारी लाल यादव को भोजपुरी इंडस्ट्री में आए 10 साल हो चुके हैं। जो कारनामा पावर स्टार ने अपने शुरुआती करियर के दिनों में किया, लॉलीपॉप लागेलू जैसा इंटरनेशनल सॉन्ग दिया, वो अभी तक खेसारी लाल यादव नहीं कर पाए और इसकी टीस कहीं न कहीं खेसारी लाल यादव के मन में होती होगी। हम ये नहीं कह रहे हैं कि खेसारी के गाने सुपरहिट नहीं होते, लेकिन भाई वो कितने भी सुपरहिट क्यों ना हो, वो लॉलीपॉप लागेलू के आगे फीके ही पड़ जाते हैं। अब नंबर वन की बारी। जी हाँ, इससे तो कोई भी कोई भी, चाहे वो खेसारी का फ़ैन हो, चाहे पवन सिंह का फ़ैन हो, चाहे रितेश का फ़ैन, या फिर भोजपुरी इंडस्ट्री में किसी भी हीरो का फ़ैन हो, लेकिन हमारी इस बात से तो वो बिल्कुल अलग राय नहीं रख सकता कि पावर स्टार पवन सिंह की आवाज़ में जो दम है वो खेसारी के आवाज़ में कभी दम नहीं हो सकता। पावर स्टार के गाने गाने लगते हैं और खेसारी के गाने गाने तो हैं, लेकिन गाते गाते कब वो घिघियाने लगते हैं ये पता ही नहीं चलता। खैर, आवाज़ के बारे में तो हर कोई जानता है कि पावर स्टार पवन सिंह की आवाज़ में साक्षात माँ सरस्वती का आवाज़। तो क्या कहेंगे हमारी इस रिपोर्ट के बारे में, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। साथ ही हमने जो पांच लकीर वाली बात कही, उसमें से आप कौन सी लकीर के दीवाने हैं, कमेंट बॉक्स में ये भी बताइएगा।